दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों हम लोग पढ़ रहे थे कोबी और भेड़िया की कॉमिक्स Jaljiwani को। इसका पहला पार्ट मैंने ऑलरेडी इसी चैनल पे अपलोड कर दिया है, तो अगर आपने नहीं देखा तो सबसे पहले पहला पार्ट जा कर के देख लीजिए, तभी आपको पूरी कहानी समझ में आएगी। पहले पार्ट में मैंने 24 पेज तक कवर कर दिया था इस कॉमिक्स को। अब दूसरे पार्ट में इसके आगे बढ़ते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। आह, भेड़िया ने मुझे मौत की कगार पर पहुंचा दिया है। उसने मेरे सारे साथी मार डाले हैं और अब सारा जंगल मेरी तलाश कर रहा है ताकि भेड़िया मुझे भी मौत की सजा दे डाले। पर शायद उसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि मैं खुद ही मौत की तरफ बढ़ रहा हूँ। वैसे तो हमारे घाव खुद ही भर जाते हैं, पर यह दिव्यास्त्र का घाव है जिसे भरने में थोड़ा समय लगेगा और इतना समय नहीं है मेरे पास। ये भेड़िया सागर पुत्र की तरह चमत्कारी और विलक्षण है, शायद उससे भी ज़्यादा। कहा मैं सागर मौत सागर पुत्र की मौत का सामान तैयार करने आया था और खुद ही मौत के जाल में फंस गया। मेरी मृत्यु के साथ ही मेरा विद्रोह अभियान भी समाप्त हो जाएगा, सब कुछ तबाह हो जाएगा। ऐसा नहीं होना चाहिए, मुझे खुद को बचाना होगा, पर कैसे? क्या कहा? नहीं मिला? क्यों नहीं मिला? मैंने उसे जंगल की तरफ उछाला था, वो बुरी तरह घायल था, फिर भी तुम एक अदने से आदमी को नहीं ढूंढ पाए? उफ उफ, हमने पूरी कोशिश की भेड़िया देवता, पूरा जंगल छान डाला पर वो नहीं मिला। फिर कहाँ गया वो कपटी? जमीन खा गई या आसमान निकल गया उसे? भेड़िया देवता, उसे जरूर किसी कबीले ने संरक्षण दिया होगा, अन्यथा वो अभी तक हमारे हत्थे चढ़ चुका होता। किसकी हिम्मत हो सकती है जो भेड़िया के खिलाफ जाने की जरूरत करे? पूरे जंगल में हमने छानबीन की पर वो नहीं मिला। नदी तट के पास हमारा पहरा था, एकमात्र जगह है जहाँ से हम नहीं जा सकते, और वो है मछुआ कबीला। मछुआ लोगों के जरूर बदला लेने के लिए फूजों पर हमला करवाया है। उन लोगों ने या तो कोई उन लोगों ने या कोई मदद बुलाई होगी, या फिर किसी शक्ति से खुद ही मछली में बदलने की विद्या सीख ली है। और अगर इन दोनों में से एक ही बात सही सिद्ध हुई तो आज असम के जंगलों में एक कबीला कम हो जाएगा, मछुआ कबीला। जिस हत्यारे की तलाश में भेड़िया निकला था उसे अब नहीं मिलने वाला था, क्योंकि वो जंगल की सीमाओं को लांघकर अपने ठिकाने पर वापस लौट चुका था। ये तो चमत्कार हो गया मत्स्यपति, Jaljiwani ने आपको बिल्कुल बदल दिया, आपकी शक्तियां तो असीमित हो गई। अमात्या, मैंने तो सिर्फ अपने प्राण बचाने के लिए Jaljiwani को ग्रहण किया था, पर इसने तो मुझे वो शक्तियां प्रदान की कि मैं कि मैं हैरान रह गया हूँ।
अब तो मुझमें और सागर पुत्र की शक्तियों में कोई अंतर ही नहीं रहा। अब आर पार की लड़ाई होगी। वैकुंठ वैकुंठ पर हमारा कब्जा होगा। अभी ऐसा करना उचित नहीं होगा। पलड़ा अब भी उनका ही भारी है। हम संख्या में कम है। सागर पुत्र और आपके बीच युद्ध में जीत किसकी होगी कोई नहीं बता सकता, क्योंकि आप दोनों समान शक्तिशाली हैं। और आप भेड़िया को क्यों बोल रहे हैं? वो देर सवेर हम तक पहुंच ही जाएगा, और अगर उसने सागर पुत्र से हाथ मिला लिया तो हमारी हार तय है। फिर हम क्या करें अमात्य? हाथ पर हाथ धरे बैठे रहें? नहीं, नीति ये कहती है जब दुश्मन दो हो और दोनों शक्तिशाली हो तो उनको आपस में लड़ा देना चाहिए। मैं समझ गया अमात्य, कमाल की योजना है तुम्हारी। जंगल में रहकर भेड़िया के बारे में मैंने जो जानकारी इकट्ठा की है उसका इस्तेमाल करने का समय आ गया है। वैकुंठ, मत्स्यों का आदि स्थान। उफ, कितना उफ, किसने की इनकी निर्मम हत्या? ये Jaljiwani लेने गए थे। सागर पुत्र को सूचना दो। इनके शरीर पे अजीब सा निशान किस चीज का है? यह निशान तो भेड़िया मुख का लगता है। जंगल के रक्षक कहे जाने वाले भेड़िया का सुरक्षा चिन्ह। इसका अर्थ तो ये है कि इसका अर्थ तो ये है कि आर्य जलवंतरी की हत्या, आर्य जलवंतरी की इनकी हत्या भेड़िया ने की है। नहीं, भेड़िया जंगल का रक्षक है, वो केवल जंगल के दुश्मनों को ही दंड देता है। इनके पास Jaljiwani भी नहीं है, यानी वो भी भेड़िया ने छीन ली होगी। चिन्ह मिलने का मतलब ये नहीं कि भेड़िया ने यह तय की है। आप इतने विश्वास के साथ कैसे कर सकते हैं? आप आपको जंगल में छोड़े कई दशक हो चुके हैं। सच है, पर मैं फूजों के साथ लगातार संपर्क बनाए रखता हूँ और उससे जंगल से संबंधित जानकारी लेता रहता हूँ। मानव पर इतना भरोसा खतरनाक हो सकता है। अरे, सदियों से एक मानव ही हम निस्वार्थ भाव से एक मानव ही हमें निस्वार्थ भाव से Jaljiwani की आपूर्ति कर रहा है। हाँ, क्योंकि उसे अब तक Jaljiwani की संपूर्ण क्षमताओं का एहसास नहीं होगा, वरना। आप लोग शांत हो जाइए। सच और झूठ का फैसला वहां जाकर ही होगा। मैं खुद जाऊंगा और अगर भेड़िया दोषी हुआ तो उसे उचित दंड भी दूंगा। हा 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 हा। आखिर मछालू देवता ने हमारी सुन ली सुन ही ली। कैसे बेचारा बन, बे, कैसे बेचारा बना घूम रहा है भेड़िया। आज मेरे माझी की आत्मा को थोड़ा सुकून मिला होगा। सही कह रहे हो सरदार, भगोला बता रहा था कि बहुत बुरी तरह जख्मी है फूजू। जेन की मौत ने उसे आधा तोड़ा था, फूजो की मौत उसे पूरी तरह तोड़ देगी।
अब करेंगे हम भेड़िया का शिकार। हा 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 हा। भेड़िया का शिकार कभी भेड़ नहीं करते, बल्कि शिकार भेड़िया करता है। तुम जैसे लकड़बग्घों को जो लोग तुम जैसे लकड़बग्घों का जो छुपकर वार करते हैं कायरों की तरह, तुम्हारे जश्न के माहौल में मुझे इतना तो समझा दिया कि सरदार सरदार समझा दिया है सरदार मछुआ की ये सारा षड्यंत्र तुम्हारा ही रचा हुआ है, लेकिन वो हत्यारे कौन थे और तुम्हारी मदद के लिए कहाँ से आए थे, मुझे अब तुम मुझे अब तुम बताओगे। ये सब झूठ है भेड़िया, फूजों पर हुए हमले में हमारा कोई हाथ नहीं है। मेरे सब्र का इम्तिहान मत लो सरदार। ये सच है भेड़िया कि मांझी की मौत ने मुझे पागल कर दिया था। मैं तुमसे बदला लेना चाहता था। हमें तुम्हारी हाँ हमने तुम्हारी और फूजो की जासूसी भी करवाई ताकि तुम्हारी किसी कमजोरी का लाभ हम उठा पाएं, लेकिन इन हथियारों इन हथियारों से हमारा कोई संबंध नहीं। हमारा विश्वास करो। तुम पहले इंसान नहीं हो जिसना जिसका जिसका कोई रिश्तेदार भेड़िया के हाथों मारा गया है, और ना ही आखिरी इंसान हो जो बदले की भावना से मुझे चोट पहुंचाना चाहते हो। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो बेकसूर की जान सिर्फ इसलिए ले ले क्योंकि वो उसके भविष्य के लिए खतरा बन सकता है। पर इसे मेरी दया नहीं चेतावनी समझना। मुझे तुम्हारी चेतावनी हमेशा याद रहेगी भेड़िया। भेड़िया असमंजस में था। सरदार मछुआ की आंखें उसके निर्दोष होने का प्रमाण दे रही थी, इसलिए उसे सजा देना बेकार था। पर समझ में नहीं आ रहा है कि फूजो पर हमला करने वाले आखिर कौन थे। फूजो बाबा ने बेहोश होने से पहले तीन शब्द कहे थे, मत्स्य, Jaljiwani और सागर पुत्र। वो मत्स्य प्राणी खुद को मत्स्य कह रहा था, यानी ये कोई जाति है जाति है। पर Jaljiwani और सागर पुत्र क्या बला है? उफ, आगे बढ़ने का कोई सूत्र नहीं मिल रहा है। कैसे हल करूं इस पहेली को? हाँ, एक जगह हो सकती है जहां से इस गुत्थी को सुलझाने का साधन मिल सकता है, और वो जगह है फूजो का आश्रम। हालांकि ये तरीका बहुत समय खाने वाले बहुत समय खाने वाले और उबाऊ है, पर फिलहाल कोई रास्ता और फिलहाल और कोई रास्ता नहीं है। इतने बड़े इतिहास में से अपने मतलब की चीज़ें निकालना बहुत टेढ़ी खीर है, पर करना तो पड़ेगा ही। कमाल का है जंगल का इतिहास, सारी लिखाई एक जैसी लग रही है, यानी सारा इतिहास किसी एक ने लिखा है। इसका मतलब है इसका लेखक हजारों वर्षों से जीवित है। हाँ, क्योंकि हम मत्स्य दीर्घजीवी होते हैं, हजारों सालों तक जीते हैं। मत्स्य, मेरा नाम सागर पुत्र है और तुम भेड़िया हो। हाँ, मैं ही भेड़िया हूँ। मेरे मत्स्य दल के लोगों को तुमने मारा था? अच्छा तो तुमने अच्छा तो उनको तुमने भेजा था? मैंने मारा था उनको। यानी अब शक की गुंजाइश नहीं रही। Jaljiwani को कहाँ छुपाया है तुमने? अच्छा, अब मेरी समझ में पूरी बात आ गई। तुम्हें Jaljiwani चाहिए? हाँ।
ये लो, तड़ाक, आह! पूजा बाबा के पास Jaljiwani नाम की कोई चीज है। उसके लिए पहले वो चार आए थे और उनके पिटाई के बाद ये आया है। अब पहले इसे अच्छी तरह पीट लूं, फिर पूछूंगा कि Jaljiwani क्या है और इनको क्यों चाहिए। अपने अपने क्षेत्र के दो महारक्षक आपस में टकरा गए थे। मुझ पर वार करके तूने जंगल तूने तूने जंग का ऐलान कर दिया है। Jaljiwani अब मैं तेरी लाश से ही हासिल करूंगा। दोनों ही अमेक चट्टान की तरह अड़िग थे। धाड़ कड़ाक! और जब चट्टान से चट्टान टकराती है तो चिंगारियां उड़ती ही हैं। भेड़िया ने ऐसे वार कम ही खाए थे जो उसे हवा की सैर करा दे। तभी उसका शस्त्र उसने अपना शस्त्र भेड़िया पर फेंक मारा और कोबी ने और भेड़िया ने अपनी पूंछ से एक पत्थर को उसकी तरफ उछाल दिया। फिर कोबी ने उसको एक पत्थर के नीचे उसको धकेल दिया। धाड़, टन, तड़ाक! आह, मेरे पास समय बहुत कम है। बता तूने Jaljiwani कहाँ रखी है? शायद मैं तुझ पर तरस खाकर जीवन दान दे दूं। हरगिज नहीं। अगर मेरे पास Jaljiwani होती तो भी मुझे तो Jaljiwani Jaljiwani होती भी तो तुम मुझसे हासिल नहीं कर पाता, मेरी लाश से भी नहीं। अगर ऐसा है तो तेरी इच्छा मैं अभी पूरी किए देता हूँ। तेरी जल समाधि इसी स्थान पर बनेगी भेड़िया। भेड़िया को मैंने उसकी दृष्टा का धृष्टता का दंड दे दिया है। अब मुझे शीघ्र वापस लौटना होगा। फूजो अचेत है और भेड़िया के पास Jaljiwani है। भेड़िया के पास Jaljiwani है नहीं और मेरे पास इतना समय नहीं है कि मैं रुककर छानबीन कर सकूं। बिना Jaljiwani के मत्स्यों में कमजोरी आनी शुरू होगी। अब एक ही उपाय है। आह, गुरुराज भाटकी ने मुझे इस तरह प्रशिक्षित किया है कि मैं थल और जल दोनों जगह पर युद्ध कर सकूं। जलचरों की इस फौज से मैं पल भर में निपट सकता हूं, पर शरीर में बहता ये खून मुझे कमजोर कर रहा है। मुझ पर बेहोशी छा रही है। अगर मुझे पल भर का भी समय मिल जाए तो आ, तो आरोधी विद्या का प्रयोग कर मैं अपने रक्त प्रवाह को इतना धीमा कर दूंगा कि रक्त भी निकलना बंद हो जाए। पर मुझे नहीं लगता कि इतना समय मुझे मिलने वाला है। ये क्या, ये मछलियाँ मेरी मदद करने को कहाँ से पहुँच गई? खैर, वो वो सब बाद में सोचूंगा, पहले इस मुसीबत से निपटूं। अब भेड़िया तैयार था उन जलीय जीव के लिए। जल्दी। सरदार मछुआ, तुमने मेरी मदद की? मदद नहीं भेड़िया, प्रायश्चित। बस इतना समझ लो कि जो बात मुझे समझा कर आए थे वे मेरी समझ में आ गई। अब हम दोस्त हैं। मुझे खुशी है कि तुमने अपनी जिम्मेदारी को बखूबी समझा। अब मुझे जाना होगा। एक हिसाब अधूरा छूट गया है, उसे पूरा करना है।
ये सब क्या हुआ? यहाँ तो ऐसा लग रहा है जैसे कोई भयानक युद्ध हुआ है। किसने की मत्स्यों की ऐसी दुर्दशा? कौन है इस भीषण नरसंहार नरसंहार का जिम्मेदार? सामने आओ और मुझे दिखाओ अपना पराक्रम। मेरे अलावा और कौन हो सकता है सागरपुत्र? पिराना तू? और ये तेरे शरीर का रंग? Jaljiwani बहुत कमाल की चीज है सागरपुत्र। Jaljiwani? इसका मतलब तुमने Jaljiwani का पान किया है। सागरपुत्र बनने के लिए ये जरूरी था। तुम्हें भी तो इसी कारण अजय होना, तुम भी तो इसी कारण अजय होना, यानी मत्स्यों के दल को तुमने मारा। बिल्कुल ऐसा ही हुआ है, पर उस वक्त मुझे Jaljiwani की शक्ति का आभास नहीं था। मैं तो Jaljiwani हासिल कर मत्स्यों से तुम्हारी जान का सौदा करना चाहता था, पर भेड़िया से हुए टकराव ने मुझे मौत के कगार पर पहुंचा दिया। तब मुझे ख्याल आया कि Jaljiwani मेरी जान बचा सकती है और मैंने उसे पात्र सहित अपने अंदर डाल लिया। मेरी जान तो बची ही बची, साथ ही मैं कई अतिरिक्त शक्तियों का स्वामी बन गया। और तुम जानबूझकर मत्स्यों की लाश को वहां छोड़ आए ताकि मैं भेड़िया को शत्रु बन भेड़िया का शत्रु बन जाऊं और तुम मेरी अनुपस्थिति में वैकुंठ पर कब्जा कर सको। उफ, भेड़िया को मैंने अकारण मारा। जलवंतरी सही थे, एक रक्षक ने दूसरे रक्षक की जान ले ली। तुम भेड़िया के सामने ही अफसोस जाहिर कर देना, क्योंकि थोड़ी देर बाद तुम भी वहीं पहुंचने वाले हो। इस बात का फैसला तो रन करेगा पिराना। नहीं सागरपुत्र, फैसला रन नहीं मरण करेगा। मत्स्यों का मरण। Jaljiwani के बिना मत्स्यों मर रहे हैं, उनको सिर्फ Jaljiwani बचा सकती है, जो या तो तेरे अंदर है या फिर मेरे अंदर। अब तो मैं अपनी Jaljiwani देने से रहा, लेकिन तू इतना निर्दयी नहीं लगता। अब फैसला कर ले, मुझसे लड़कर मुझे हराना है या मत्स्यों की जान बचानी है। अगर इससे लड़ता हूँ तो पूरी मत्स्य जाति ही खत्म हो जाएगी, और इसकी बात मानता हूँ तो मत्स्य सदा सदा के लिए इसके दास बन जाएंगे। नहीं, मैं एक शैतान के अंत के लिए सारे मत्स्य जाति का अंत का कारण नहीं बन सकता। मुझे Jaljiwani का त्याग करना ही पड़ेगा, करना ही पड़ेगा। नहीं सागर पुत्र, रुक जाओ। एक जाति को बचाने के लिए तुम सारे सागर क्षेत्र को संकट में नहीं डाल सकते। तुम्हारे बाद यह शैतान निरंकुश हो जाएगा। रुक जाओ। हा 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 हा। मैं सफल हो गया, मैं सफल हो गया। मैंने सागर पुत्र को खत्म कर डाला। अब मैं ही सब कुछ हूँ। अब मैं सागर पुत्र हूँ। अब मेरा प्रतिशोध पूरा होगा। बहुत तड़पाया है तूने मुझे, अब मैं तुझे तड़पा तड़पा कर मारूंगा। ऐसा अनर्थ मत करो पिराना। हट बुढ़े, अपने बुढ़ापे पर तरस खा।
तरस खाने की जरूरत इनको नहीं, तुझे है नीच शैतान, जो अपनी ही जाति के विनाश का कारण बन गया है। भेड़िया? हाँ भेड़िया, जंगल का जल्लाद भेड़िया आया तो था सागर सागर पुत्र से अपना हिसाब किताब बराबर करने, पर यहाँ तो मामला ही दूसरा अलग लग रहा है। तेरी पिटाई में कुछ कमी रह गई थी शायद। शुक्र है सागर देवता का तुमने बच गए भेड़िया। ये सारा षड्यंत्र इसी दुष्ट का रचा हुआ था, पर तुम यहाँ तक पहुँचे कैसे? भेड़िया किसी गंध का पीछा करता करता पताल तक भी पहुँच सकता है। इस दुष्ट के पीछे पीछे इसलिए नहीं जा पाया था क्योंकि इसके जाने का आभास नहीं हो पाया, और जब तक पहुंचता इसकी गंध लुप्त हो चुकी थी। आह कायर, वैसे तो मैं तुम दोनों को तड़पा तड़पा कर मार तड़पा तड़पा कर खुद मारना चाहता हूँ, पर ये काम एक एक करके ही कर सकता हूँ, इसलिए मैं पहले सागर पुत्र को चुनता हूँ। अगर तुम अष्टभुज से बच गए तो मेरा अगला शिकार तुम ही बनोगे। उफ, ये ऑक्टोपस कोई मामूली ऑक्टोपस नहीं है, वरना इसकी आठों भुजाएं मैं अलग कर चुका होता। इसकी आठों भुजाएं में अलग अलग शक्ति लग रही है। इसकी चार भुजाओं ने मुझे बुरी तरह जकड़ा हुआ है और इसकी एक भुजा मुझे लगातार विद्युत झटके दे रही है। इसकी दूसरी भुजा लगातार मेरे शरीर में जख्म बना रही है और इसकी एक भुजा उस पर कोई दर्द छोड़ रही है, जिसके कारण मेरा अंग धीरे धीरे लकवाग्रस्त हो रहा है। जल में मैं किसी शक्ति का आह्वान ही नहीं कर पा रहा हूँ। उधर अशक्त सागरपुत्र को पिरहान बुरी तरह घायल कर रहा है। पिरहान ने जानबूझकर मुझे जल में और सागरपुत्र को सूखे में फंसाया है ताकि हम अपनी शक्तियों का संपूर्ण इस्तेमाल ना कर पाएं। इस तरह से तो पिराना जीत जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। मुझे कुछ करना होगा। थोड़ी देर के लिए अपनी सारी पीड़ा भुलानी होगी। मन को एकाग्र करना होगा। एकाएक भेड़िया ने प्रतिरोध करना छोड़ दिया, अपने शरीर को ढीला छोड़ दिया, बेचारे को शून्य कर दिया, क्योंकि उसे अपना सारा जोर शरीर पर सिर्फ एक अंग पर डालना था, अपनी पूंछ पर। बस मित्र, अब यह अष्टभुज तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। खच खच, ये औषधि रस है, पल भर में अष्टभुज के विष को निष्क्रिय कर देगा। नहीं, ये तूने क्या किया बुढ़े? बस पिराना, ये तेरा अंतिम वार था। अब भेड़िया तुझे दूसरा वार का मौका नहीं देगा। आह! अपने देवता को वार कर ले, अपने देवता को याद कर ले पिराना, दोबारा मिलना नहीं हो, दोबारा दोबारा मिलना नहीं हो सकेगा, इसलिए नहीं। अलविदा पिराना। एक जंग भेड़िया ने जीत ली थी और दूसरी सागर पुत्र ने। मर गया अष्टभुज समुद्र का शैतान। ये संभालो अपनी Jaljiwani, मेरा यहाँ आने का मकसद अभी भी पूरा हुआ।
मकसद भी पूरा हुआ। अब मैं चलता हूँ। धन्यवाद मित्र, आज तुम ना होते तो सारा सागर क्षेत्र तबाह हो गया होता। इसमें धन्यवाद की कोई बात नहीं है मित्र। भेड़िया प्रकृति का रक्षक है। प्रकृति से जुड़ी हर वस्तु की रक्षा उसका धर्म है। हाँ, धन्यवाद तो मुझे आपको देना चाहिए वैद्य जलवंतरी। आपने आज फूजो बाबा की याद दिला दी। फूजो मेरा ही शिष्य है, मेरा उत्तराधिकारी, जिसके जिम्मे मैंने अपना सारा ज्ञान, सारा इतिहास सौंप दिया था। तो क्या आप ही हैं जंगल के इतिहास के लेखक? हाँ, Jaljiwani की तलाश मुझे असम के जंगल में ले गई थी। मैंने वहाँ सदियों गुजारी, वहाँ के जनजीवन को अपनी आंखों से चलते फूलते देखा था। समय काटने के लिए उन घटनाओं का लिपिबद्ध किया। फिर एक दिन फूजो आया। समय के साथ वो मेरा प्रिय बन गया और एक दिन उसे सारी जिम्मेदारी सौंप मैं चला आया। तब से वो हमारा प्रतिनिधि बनकर जंगल में रह रहा है। अब से ये जिम्मेदारी भेड़िया की होगी, आप तक सुरक्षित Jaljiwani पहुंचाना। इसी के साथ ये कहानी समाप्त होती है। तो दोस्तों ये comics आपको कैसी लगी इसका कमेंट में ज़रूर जवाब दें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। मिलेंगे एक, एक नई comics के साथ, तब तक के लिए बाय।